हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हमने कौन है राष्ट्रीय आय की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, यानी दोस्तों एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट, दोस्तों explain the concept of national income. तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। दोस्तों यार राष्ट्रीय आय को साधन लागत पर, दोस्तों यार राष्ट्रीय आय को साधन लागत पर राष्ट्रीय आय भी कहा जाता है। दोस्तों राष्ट्रीय आय की धारणा व्यक्त करती है कि शुद्ध उत्पादन प्राप्त करने में आर्थिक साधनों के रूप में समुदाय की लागत कितनी आती है। दोस्तों साधन लागत पर राष्ट्रीय आय का तात्पर्य उन सभी आयों के योग से है जो दोस्तों जो उत्पत्ति के साधनों को भूमि, पूंजी, श्रम और उद्यमी अपने अंशदान के लिए प्राप्त करते हैं। और राष्ट्रीय आय यानी दोस्तों साधन लागत पर राष्ट्रीय आय और विशुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। तो चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं। दोस्तों आगे है कि राष्ट्रीय आय के बीच का अंतर इस तथ्य से उत्पन्न होता है कि परोक्ष कर, दोस्तों परोक्ष कर यानी दोस्तों इनडायरेक्ट टैक्सेस और उपदान यानी दोस्तों सब्सिडीज बाजार कीमतों पर उत्पादन का मूल्य इस, इससे भिन्न बता देते हैं और इससे प्राप्त होती है। दोस्तों परोक्ष करों की राशि सरकारी कोष में जाती है, अर्थात यह उत्पत्ति साधनों में वितरण के लिए उपलब्ध नहीं होती। अतः साधन लागत पर राष्ट्रीय आय की गणना करते समय निवल राष्ट्रीय उत्पाद में से परोक्ष करों की राशि घटाने के बाद जो रकम बचती है उसमें सरकार द्वारा वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन कर प्रदत्त उपदान की राशि जोड़ी जाती है और कुछ वस्तुओं और सेवाओं के उपदान पर सरकार से प्राप्त सहायता उपदान के कारण उन्हें बहुत लागत से भी कम कीमत पर बेचा जाता है, यद्यपि उत्पत्ति के साधनों को ऊंचा और पारिश्रमिक मिलता है। और इस तरह साधन लागत पर राष्ट्रीय आय यानी दोस्तों साधन को हम लोग कहते हैं एन आई और लागत पर राष्ट्रीय आय को कहते हैं एन एन पी और जी एन पी। बाकी दोस्तों ये सब हैं। तो आप लोगों को वीडियो कैसे कमेंट करके जो बताना, वीडियो अगर पसंद आए लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक इसका जय हिंद, धन्यवाद।